ओके, तो photoshop में इस तरह का इफेक्ट कैसे क्रिएट करेंगे, ये जो इफेक्ट आप देख रहे हैं ये liquify यूज़ करके किया है। ओके, तो आज हम liquify का ये एप्लीकेशन देखेंगे कैसे यूज़ करते हैं और इस तरह का इफेक्ट बनाते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, ये इमेज है, ये ऑलरेडी मैंने बना के रखा है। तो इमेज पहले ऐसे था और इफेक्ट क्रिएट करने के बाद ऐसे आया। तो पहले इसको डिलीट कर देता हूँ। ओके, सबसे पहला जो काम है, ये जो सब्जेक्ट है और ये जो बैकग्राउंड है, ये दोनों को सेपरेट करना है। ओके, अलग करना है। तो कैसे करेंगे, simply object selection tool choose करेंगे और select subject and mask. Okay, और इधर select subject. Okay, subject select हो चुका है। अभी ये जो आउटपुट टू है इसको सिलेक्शन चूज करेंगे और ओके कर देंगे। अभी इधर रिफाइन करने का कुछ ऐसा कुछ ज़्यादा नहीं है, तो रिफाइन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो अभी simply output to selection choose करके ओके कर देंगे। तो सिलेक्शन आ चुका है। अभी कंट्रोल जे प्रेस करेंगे तो देखिए सब्जेक्ट अलग हो चुका है, आइसोलेट हो चुका है। अभी बैकग्राउंड क्रिएट करना है, तो इसका और एक कॉपी बनाऊंगा बैकग्राउंड का, कंट्रोल जे प्रेस करके। ओके, और इस सिलेक्शन को और एक बार करना है तो कंट्रोल प्रेस करके इसका ऊपर क्लिक करूंगा तो सिलेक्शन आ चुका है। अभी ये जो सिलेक्शन है इसको थोड़ा थोड़ा सा बार बार सिलेक्शन करना है। तो सिंपली ये जो सिलेक्शन है इसको एक्सपेंड करना पड़ेगा। तो सिलेक्ट में जाएंगे, मॉडिफाई, एक्सपेंड और 50 पिक्सल्स is okay. Okay, अभी ओके कर देंगे तो देखिए सिलेक्शन बार बार हो चुका है। अभी सिंपली शिफ्ट प्रेस करके बैक पेज प्रेस करेंगे और ये जो कंटेंट है इधर कंटेंट अवेयर को चूज करेंगे और ओके कर देंगे। तो कंट्रोल डी प्रेस करेंगे तो देखिए बैकग्राउंड भी रेडी हो चुका है, लेकिन इधर थोड़ा थोड़ा सा फिक्स करना पड़ेगा। तो सिंपली अभी क्या करना है, पैच टूल चूज करेंगे और इसको सिलेक्ट करेंगे, मार्क करेंगे और इधर से सैंपल लेंगे। ओके, इधर से सैंपल लेंगे तो देखिए फिक्स हो रहा है। ठीक है, तो बैकग्राउंड भी रेडी हो चुका है, सब्जेक्ट भी अलग हो चुका है। देखिए आ, ये देखिए ये बैकग्राउंड अलग हो चुका है और ये सब्जेक्ट अलग हो चुका है। अभी क्या करना है, अभी जो ये जो सब्जेक्ट है सब्जेक्ट को और एक कॉपी बनाना है। तो कंट्रोल जे प्रेस करेंगे और एक कॉपी बन जाएगा।
तो अभी ये जो नीचे वाला लेयर है, नीचे वाला सब्जेक्ट लेयर है, इसको ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट करना है। तो कंट्रोल शिफ्ट यू प्रेस करेंगे। ओके, तो देखिए ब्लैक एंड वाइट हो चुका है। अभी इसको ऑन करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे ये टॉप वाला लेयर को। ओके, और फिल्टर में जाएंगे, liquify, liquify. ओके, अभी इधर जो देखिए फॉरवर्ड रैप टूल, इसको चूज करेंगे और धीरे धीरे ऐसे करके इसको इफेक्ट देंगे। ओके, धीरे धीरे। ओके, ओके, तो अभी ओके कर देंगे। ओके, तो देखिए ये बहुत ही इजी है। तो ये सबको एक ग्रुप में ले लेता हूँ। पहला वाला टॉप वाला लेयर को सिलेक्ट करेंगे और ये वाला लेयर को सिलेक्ट करेंगे और कंट्रोल जी प्रेस करेंगे। ओके, तो देखिए इमेज पहले ऐसे था और अभी ऐसा है, पहले ऐसे था और अभी ऐसा है। तो आई होप कि ये tutorial आपको समझ में आया और आपने कुछ सीखा इस tutorial से। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं जब नया नया वीडियो लाऊंगा पहले ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप देख सकते हैं। तो ठीक है, आज के लिए इतना तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।